हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे व्रत स्पेशल साबूदाना मैंगो खीर, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी है। अगर आप इसे एक बार बनाएंगे तो इसे बार-बार खाएंगे और ये व्रत और GLUTEN FREE दोनों के लिए बहुत अच्छी है।
साबूदाना मैंगो खीर बनाने के लिए मैंने एक लीटर दूध लिया है। साबूदाना जिसको रात में धुलकर भिगोकर रख दिया था और अब मैंने इसे छन्नी में स्टेन कर लिया है। आधी कटोरी के करीब मैंने शुगर ली है और एक दशहरी आम लिया है। और सबसे पहले मैं दूध को गर्म करूंगी। अब हम कढ़ाई में दूध डालेंगे। दूध को हम एक बॉयल आने तक उबाल लेंगे। अब हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। जब हमारी शुगर अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाएगी तब हम इसमें अपना साबूदाना ऐड करेंगे। दूध हमारा काफी गर्म हो चुका है और जो शुगर है वो भी अच्छे से इसमें मिल गई है। अब हम इसमें अपना साबूदाना ऐड करेंगे। साबूदाना डालने के बाद हमें अपनी खीर को लगातार चलाते रहना है, क्योंकि साबूदाना कई बार कढ़ाई में लग जाता है, इसीलिए हमें इसे लगातार चलाते रहना चाहिए। साबूदाना जो होता है वो बहुत ही अच्छा होता है, ये GLUTEN FREE है। आप इसे GLUTEN FREE जो एलर्जिक होते हैं उन लोगों को भी इस खीर को खिला सकते हैं और ये व्रत में खाने के लिए भी बहुत अच्छी है। हम इसे व्रत में भी खा सकते हैं। जैसे कि अब सावन के व्रत चल रहे हैं तो सावन के व्रत में हम साबूदाने की खीर खा सकते हैं। जब हम इसे धीरे-धीरे चलाते रहेंगे तो हमारा साबूदाना जो है वो इस तरीके से दूध में मिल जाएगा और वो अलग-अलग इस तरह से दिखाई देने लगेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करें, लाइक करें और share करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी जो खीर है वो कैसी आपको लग रही है। देखिए हमारा जो साबूदाना है वो खीर में अच्छे से मिल चुका है और धीरे-धीरे ये गाढ़ा होने लगेगा। देखिए मैं इसे लगातार चला रही हूँ और जो हमारा साबूदाना है वो अच्छे से दूध में मिक्स हो गया है। इस तरीके से हमें लगातार इसे चलाते रहना है। जब ये हमारा बनकर तैयार हो जाएगा तो हम इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे, क्योंकि जो हम इसमें मैंगो ऐड करेंगे वो ठंडा होने पर ही ऐड करेंगे। इस खीर को आप ठंडा करके डेजर्ट के रूप में भी खा सकते हैं और इसे थोड़ा सा हल्का ठंडा या गर्म भी आप खा सकते हैं। वैसे अगर आप इसे फ्रिज में रख के ठंडा करके खाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगी और एक डेजर्ट का काम करेगी। देखिए मेरा साबूदाना और जो खीर है वो अच्छे से आपस में मिक्स हो गया है और इसकी कंसिस्टेंसी भी जो है वो बहुत ही अच्छी हो गई है। अब हम अपनी गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। हम मैंगो को अच्छे से कट कर लेंगे और मैंगो कट करके इसकी एक प्यूरी बनाएंगे। देखिए मैंने अपना मैंगो जो है वो कट कर लिया है। मैंगो प्यूरी हमारी तैयार है। हमारी जो खीर है वो काफ़ी हद तक ठंडी हो चुकी है। अब हम इसमें मैंगो की जो हमने प्यूरी तैयार की है वो इसमें ऐड करेंगे।
ये जो हम खीर बना रहे हैं ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी होगी। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर पर और जब आप ट्राई करें तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये खाने में कैसी लगी। इस तरीके से धीरे-धीरे आप चलाकर इसमें मैंगो को मिक्स कर लेंगे। मैंगो जो है इसमें अच्छे तरह से मिक्स हो गया है और ये जो खीर है और अच्छे से ठंडी भी हो गई है। अब हम इसे दूसरे बाउल में निकाल लेंगे। इस तरीके से हमने इसको दूसरे बाउल में निकाल लिया है। मैंगो साबूदाना खीर जो है वो अच्छे से ठंडी हो चुकी है। देखिए ये बिल्कुल ठंडी हो गई है। अब हम इसकी गार्निशिंग करेंगे। अगर आप चाहें तो इसे आइसक्रीम की तरह भी खा सकते हैं। आप इसे फ्रीजर में रख दीजिए और फ्रीजर में रखकर इसे जमा दीजिए तो ये बहुत ही एक अच्छी आइसक्रीम के रूप में आपके सामने आएगी। अब हम इसकी गार्निश कर देते हैं। गार्निशिंग के लिए मैंने बादाम, काजू और अखरोट लिए हैं। आप इन्हें स्किप भी कर सकते हैं। मेरी जो आ, मैंगो साबूदाना खीर है वो बनकर तैयार हो गई है। गाइज मुझे ज़रूर बताइएगा कि जो मेरी खीर है वो आपको कैसी लगी और थैंक you for watching.